हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम DSSB assistant teacher nursery का जो एग्ज़ाम हुआ था 2021 में, उस एग्ज़ाम में टाइम, स्पीड और डिस्टेंस से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछे गए थे उसको हम सॉल्व करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो पहला क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन है ये हमारा 21 सितंबर 2021 को फर्स्ट शिफ्ट में पूछा गया था नर्सरी नर्सरी के एग्ज़ाम में। तो पहला क्वेश्चन हमारे पास है, इसमें बोला गया है एक व्यक्ति अपनी सामान्य चाल के दो तिहाई चाल से चलकर अपने कार्यालय 15 मिनट देरी से पहुंचता है, उस दूरी को तय करने में लगने वाला सामान्य समय ज्ञात करें। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, जो स्पीड है, ठीक है, स्पीड नॉर्मल स्पीड जो है वो हमने x ले ली। ठीक है, अब ये बोला है कि दो तिहाई जो स्पीड अगर वो कर दे नॉर्मल स्पीड से, तो नई वाली जो स्पीड होगी, न्यू स्पीड, नई वाली जो चाल होगी वो क्या होगी, x का दो तिहाई, दो बटे तीन, तो दो एक्स बटे तीन हो गया। ठीक है, ये पहले की स्पीड थी और ये नई स्पीड हो गई। तो ये बोला है कि जो वो है अपने ऑफिस पंद्रह मिनट लेट पहुंचता है, डिस्टेंस तो सेम रहेगा। ठीक है, डिस्टेंस ए से बी तक का, ठीक है, डिस्टेंस को अगर मैं y ले लूँ तो डिस्टेंस तो दोनों केस में सेम रहेगा। तो फर्स्ट केस में अगर मैं टाइम निकालूं, टाइम का जो फॉर्मूला होता है टाइम वन, डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, तो डिस्टेंस तो y रहेगा, स्पीड क्या रहेगा x, ये हो गया। और दूसरे केस में जो स्पीड है हमारे पास टू एक्स बाई थ्री है, तो यहाँ पर जो टाइम आएगा टाइम टू, डिस्टेंस तो y रहेगा, स्पीड जो हो जाएगा two x by three, three ऊपर पहुँच जाएगा तो थ्री वाई अपॉन में टू एक्स हो गया, ये हो गया। अब हमें जो टाइम का डिफरेंस दे रखा है वो दे रखा है पंद्रह मिनट। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, दोनों का डिफरेंस निकालेंगे, थ्री वाई अपॉन में टू एक्स माइनस वाई अपॉन में एक्स इक्वल टू पंद्रह, क्योंकि आंसर हमें मिनट में ही चाहिए तो हमने इसको मिनट में ही रखा। तो इसका एलसीएम लेंगे तो हमारे पास नीचे टू एक्स आ गया। ठीक है, ये हो जाएगा three y minus two y equal to fifteen. ठीक है, तो इसको और सॉल्व करेंगे तो y upon में टू एक्स इक्वल टू fifteen, तो y की वैल्यू आ गई तीस एक्स, डिस्टेंस हमारा थ्री एक्स हो गया। ठीक है, अब डिस्टेंस थ्री एक्स है तो यहाँ पर हम टाइम वन जो है हमारा, ठीक है, डिस्टेंस तो हमारा आ गया थ्री एक्स, तो थ्री एक्स रख दिया अपॉन थर्टी एक्स रख दिया अपॉन में एक्स, एक्स एक्स कैंसिल, तो आया कितना तीस मिनट, जो उसका सामान्य समय था वो तीस मिनट था। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, इसमें बोला है how many second will a 25 metre long train running at the speed of 45 kilometre per hour takes to pass a certain pole. ठीक है, 45 किलोमीटर पर आवर की चाल से चल रही 250 मीटर लंबी रेलगाड़ी एक निश्चित खंभे को पार करने में कितने सेकंड का समय लेगी। ठीक है, तो जितनी भी रेलगाड़ी की लंबाई है उतना उसे डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा। तो डिस्टेंस जो है हमारा 250 मीटर हो गया और स्पीड जो है वो दे रखी है 45 किलोमीटर पर आवर। तो इसको हम क्या करेंगे, मीटर पर सेकंड में चेंज करेंगे, मीटर पर सेकंड में। और मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे पाँच बटे अठारह से। तो ये आएगा दो और ये आया पाँच, तो ये हो गया पच्चीस बटे दो मीटर पर सेकंड। ठीक है, तो हमारे पास स्पीड भी पता लग गई हमें और डिस्टेंस भी। हमें टाइम बताना है तो टाइम का जो फॉर्मूला होता है समय का, वो होता है time is equal to distance, distance upon में स्पीड, ये होता है। तो डिस्टेंस तो हमारा 250 मीटर है, तो स्पीड जो है हमारे पास 25 बटे दो है, तो 25 दो पर पहुंच जाएगा। ठीक है, कैंसिल करेंगे तो ये 10, 10 को 2 से करा तो आया 20 सेकेंड, 20 सेकेंड का समय लगेगा, ऑप्शन नंबर पहला। अगला है, अब हमें यहाँ पर जो स्पीड है मीटर पर सेकंड में है, इसको किलोमीटर पर आवर में करना है। ठीक है, अभी सेकंड क्वेश्चन में हमने किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज करा। अगर हम किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में चेंज करें तो हम मल्टीप्लाई करेंगे पाँच बटे अठारह से। ठीक है, और मीटर पर सेकंड को हमें चेंज करना है किलोमीटर पर आवर में, तो हम मल्टीप्लाई करेंगे अठारह बटे पाँच से, उल्टा कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पर जो स्पीड है, स्पीड दे रखी है हमें 30 मीटर पर सेकंड, तो 30 को हम मल्टीप्लाई करेंगे अठारह बटे पाँच से, पाँच से करा तो छः, तो इसको अगर हम मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आएगा हमारे पास, मल्टीप्लाई करने पे 108 किलोमीटर पर आवर। तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला है, एक 240 मीटर लंबी रेलगाड़ी 5 मिनट में अपनी लंबाई के दो गुना प्लेटफॉर्म को पार कर सकती है, रेलगाड़ी की गति क्या है? तो यहाँ पर जो है ट्रेन की लंबाई कितनी है, ट्रेन की जो लंबाई है वो है 240 मीटर। ठीक है, और जो प्लेटफॉर्म है, प्लेटफॉर्म जो है इसका दुगना है, दो गुना दो सौ चालीस तो हो गया 480 मीटर। ठीक है, तो इसको पार करने में उसे कितना, उसकी स्पीड बतानी है कितनी होगी अगर पाँच मिनट में वो पार करती है। तो देखिए टोटल डिस्टेंस उसे कवर कितना करना पड़ेगा, एक तो ट्रेन का और प्लेटफॉर्म का, तभी पार हो पाएगी। तो टोटल डिस्टेंस टोटल डिस्टेंस जो हो जाएगा 240 और 480 प्लस कर देंगे तो 720 मीटर आ गया। ये डिस्टेंस में कवर करना है और टाइम कितना दे रखा है, टाइम दे रखा है पाँच मिनट, ठीक है, पाँच मिनट है, इसको सेकंड में चेंज करेंगे तो पाँच गुना साठ कर दिया, छः पंजे तीस, तीन सौ सेकंड टाइम ये हो गया और डिस्टेंस ये हो गया। तो स्पीड का फॉर्मूला लगा देंगे, स्पीड होता है हमारा डिस्टेंस अपॉन में टाइम, तो डिस्टेंस 720 मीटर और टाइम हमारा है 300 सेकंड, तो ज़ीरो ज़ीरो कैंसिल, छः दूनी इसको काटेंगे, ये छः पंजे तीस, छः कम छः, छः दूनी बारह, तो ये आया हमारे पास बारह बटे पाँच मीटर पर सेकंड। तो इसको पॉइंट में करेंगे तो दो पॉइंट चार, ठीक है, तो two point four metre per second उसकी स्पीड होगी। अगला क्वेश्चन है, एक आदमी 90 किलोमीटर की दूरी चार घंटे में तय कर सकता है। वह कुछ दूरी 15 किलोमीटर पर आवर की औसत गति से पैदल पैदल तय करता है और शेष दूरी वो बाइक से 40 किलोमीटर पर आवर की औसत गति से तय करता है। तो आदमी द्वारा पैदल तय की गई दूरी बतानी है कितनी होगी, ठीक है। तो अब हमारे पास जो है डिस्टेंस जो है टोटल यहाँ से ए से बी तक का वो दे रखा है हमें 90 किलोमीटर, ठीक है। और ये टोटल जो डिस्टेंस है वो करता है चार घंटे में, चार घंटे में तय कर लेता है, ठीक है। माना ए से ये सी तक गया है पैदल, ठीक है, तो ये डिस्टेंस एक्स ले लिया और सी से बी तक बाइक से गया है तो बाकी सी से बी तक का डिस्टेंस कितना हो गया, पूरा नब्बे था, एक्स उसने पैदल करा तो बचा कितना, नब्बे माइनस एक्स, ये डिस्टेंस, ठीक है, ये हो गया। अब पैदल उसने पैदल गया है वो पंद्रह किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, ठीक है, तो जो टाइम लगेगा पैदल का टाइम वन वो होगा डिस्टेंस अपॉन में स्पीड पैदल का, तो डिस्टेंस तो पैदल में एक्स है और स्पीड कितनी है पैदल में पंद्रह, ये हो गया। और टाइम टू जो है बाइक से गया है तो डिस्टेंस उसमें है नब्बे माइनस एक्स और स्पीड कितनी है चालीस, ये हो गया। अब इन उसे पूरा जो समय लगता है वो चार घंटे लगता है, मतलब दोनों को जो टाइम मिला देंगे एक्स बटे में पंद्रह और नब्बे माइनस एक्स बटे में चालीस, तो उसे लगते हैं चार घंटे, ठीक है। तो इसका एलसीएम लेंगे तो हमारे पास आएगा 120 एलसीएम आ गया, तो इसको करेंगे आठ एक्स प्लस इसको करना पड़ेगा तीन से, तो ये आएगा दो सौ सत्तर माइनस थ्री एक्स बराबर फोर। तो इसको थोड़ा और सॉल्व कर लेते हैं, तो आठ में से तीन गए पाँच एक्स, दो सौ सत्तर और एक सौ बीस को चार से गुना कर देंगे इधर, तो ये हो जाएगा हमारा चार सौ अस्सी।
Five x equal to four eight zero minus two seven zero, तो आया हमारा कितना, दो सौ दस आ गया। तो x की वैल्यू आ गई दो सौ दस बटे में पाँच, कैंसिल करा तो बयालीस। ठीक है, अब पूछा क्या था हमें, आदमी द्वारा पैदल तय की गई दूरी, पैदल तय की गई दूरी हमने x माना था, तो x की वैल्यू आई बारह, बयालीस, तो बयालीस किलोमीटर वो पैदल चलेगा। अगला है, एक व्यक्ति द्वारा 720 मीटर लंबे प्लेटफॉर्म और 580 मीटर लंबी सड़क को पार करने में लगे समय के बीच का जो अंतर है वो 32 सेकंड है, तो व्यक्ति की गति किलोमीटर पर आवर में ज्ञात करें। ठीक है, तो यहाँ पर जो है हमें यहाँ पर स्पीड निकालनी है, तो हमने जो स्पीड है, स्पीड को माना x किलोमीटर पर आवर, यहाँ पर मीटर में है तो हमने x मीटर पर सेकंड मान लिया। ठीक है, ये हो गया। और अगर वो प्लेटफॉर्म जो है लंबा है 720, प्लेटफॉर्म की लंबाई है 720 मीटर, ठीक है, तो इसको पार करने में कितना समय लगेगा, टाइम जो आएगा वो आएगा हमारा डिस्टेंस अपॉन में स्पीड, डिस्टेंस 720 ही रहेगा और स्पीड x हो जाएगी। ठीक है, और लंबी जो सड़क है 580 मीटर लंबी स्ट्रीट सड़क, ठीक है, जो स्ट्रीट है वो है 580 मीटर, तो इसको जो टाइम लगेगा, डिस्टेंस कितना है 580 हो गया और स्पीड कितनी है x ही रहेगा। ठीक है, और यहाँ पर ये बोला है बीच का जो अंतर है समय का वो 32 सेकंड है। ठीक है, तो यहाँ पर इनका डिफरेंस निकालेंगे तो 720 बटे एक्स माइनस पाँच सौ अस्सी बटे एक्स, तो आएगा हमारे पास 32। ठीक है, तो एलसीएम लिया x, इन दोनों को घटा दिया तो 140 बराबर में 32, तो x की वैल्यू आ गई 140 बटे बत्तीस। इसको कैंसिल करेंगे तो कितना आ जाएगा, आठ हो गया, यह आया हमारा कितना तीन और पाँच, पैंतीस बटे आठ मीटर पर सेकंड। लेकिन हमें बोला है किलोमीटर पर आवर में, तो इसको बदलेंगे किलोमीटर पर आवर में, तो पैंतीस बटे आठ को हम गुना करेंगे अठारह बटे पाँच से, तो पाँच से काटा सात, इसे काटा चार, और ये आ जाएगा हमारा कितना नौ, सात निम तिरसठ, तिरसठ बटे चार, और इसको अगर हम पॉइंट में करेंगे तो आएगा पंद्रह पॉइंट सात पाँच किलोमीटर पर आवर। तो इसका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी।
अगला क्वेश्चन हमारे पास सातवां, संदीप 15 किलोमीटर पर आवर की गति से दौड़ रहा है, उसने उसे अपनी गति में कितने प्रतिशत की वृद्धि करनी होगी ताकि वह चार घंटे कम में 360 किलोमीटर, यहाँ पर ऑप्शन में यहाँ पर सेंटीमीटर नहीं किलोमीटर होगा, किलोमीटर की दूरी तय कर सके। ठीक है, तो यहाँ पर जो है संदीप की स्पीड कितनी है, पहले 15 किलोमीटर पर आवर, अब बोला है उसे कितने प्रतिशत गति जो है वो बढ़ानी पड़ेगी कि उसे जो चार घंटे कम में वो इतना डिस्टेंस कवर कर सके। ठीक है, तो हमारे पास जो है डिस्टेंस भी दे रखा है, डिस्टेंस जो है वो दे रखा है तीन तीस तीन सौ साठ किलोमीटर। ठीक है, और स्पीड कितनी दे रखी है पहले उसकी, स्पीड दे रखी है पंद्रह किलोमीटर पर आवर, ये दे दिया। अब अब यहाँ पर अगर मैं टाइम निकालूं तो टाइम जो आएगा हमारा वो आएगा डिस्टेंस अपॉन स्पीड, तो तीन सौ साठ बटे पंद्रह किया, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह चौक साठ, तो आया इसका चौबीस घंटे। ठीक है, अगर इस स्पीड से चलता है इस डिस्टेंस तो इतना लगेगा। अब उसने ये बोला है उसे कितने प्रतिशत की वृद्धि करनी होगी ताकि वह चार घंटे कम में, चार घंटे कम में, तो जो नया टाइम आएगा, टाइम जो आएगा नया वो कितना होना चाहिए, चार घंटे का मतलब बीस घंटे। ठीक है, बीस घंटे होगा, तो उसकी स्पीड कितनी हो जाएगी इस बार, नई वाली स्पीड निकालेंगे तो डिस्टेंस तो तीन सौ साठ ही रहेगा, टाइम बीस हो गया, कैंसिल करा तो आया हमारा अठारह किलोमीटर पर आवर। ठीक है, पहले पहले जो स्पीड थी कितनी थी पंद्रह, और अब कितनी हो गई अठारह हो गई है। ठीक है, अब इसने पूछा कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई स्पीड में, पंद्रह से अठारह हो गया है तो तीन का डिफरेंस है तीन, तो इस कितना प्रतिशत है इंटू हंड्रेड कर दिया, एक पाँच और कैंसिल करा बीस, तो बीस प्रतिशत की उसकी स्पीड में वृद्धि हुई है। तो ये वो क्वेश्चन थे जो कि DSSB assistant nursery teacher के एग्ज़ाम में पूछे गए थे। उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.